Samsung लॉन्च करने जा रहा है अपनी गैलेक्सी ए सीरीज का चौथा smartphone. सबसे पहले Samsung Galaxy A51, Samsung Galaxy A71, अभी लेटेस्ट लॉन्च किया Samsung Galaxy A31 और अब Samsung Galaxy A21s। कुछ दिन पहले ही हमने सुनी थी लीक Samsung Galaxy A21s की कि जून के मंथ में ही आपको Samsung Galaxy A सीरीज का Samsung Galaxy A21s smartphone भी देखने को मिलेगा। तो अब अगर बात है लॉन्च की तो नेक्स्ट वीक लॉन्च होने जा रहा है Samsung Galaxy A21s। हालांकि अभी तक एग्जैक्ट डेट तो नहीं बताई है, लेकिन ये बात कंफर्म है कि नेक्स्ट वीक में आपको ये फोन देखने को मिल जाएगा। चलिए अब अगर बात है Samsung Galaxy A21s के स्पेसिफिकेशंस की, तो सबसे पहले बात है अगर डिस्प्ले की, तो इसमें भी आपको पंच होल कटआउट के साथ एक कमाल का डिस्प्ले देखने को मिलेगा। डिस्प्ले साइज होगा 6.5 इंच का, एच डी प्लस का LCD display आपको इसमें देखने को मिलेगा। और डेफिनेट बात है कि रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर यहाँ पे होने वाला है। बात है अगर processor की, तो एक्सिनोस की चिपसेट के साथ ही आ रहा है। एक्सिनोस की 850 चिपसेट आपको इसमें देखने को मिलेगी। Android 10 के साथ आने वाला है। Samsung की वन you आई 2.0 स्किन पे बेस्ड ही आपको ये फोन देखने को मिलेगा। बात है अगर स्टोरेज और रैम वेरिएंट की, तो Samsung Galaxy A21s में थ्री जी बी रैम वेरिएंट आपको India में देखने को नहीं मिलने वाला है। आपको यहाँ पे फोन देखने को मिलेगा दो रैम वेरिएंट में, एक तो चार जी बी के साथ और एक होगा छह जी बी के साथ। और बात है अगर स्टोरेज की, तो 64 GB आपको स्टोरेज देखने को मिलेगी। और हाँ, टेंशन नहीं है, एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड का स्लॉट भी होगा, तो मेमोरी को एक्सपांड भी कर सकते हैं। बात आती है अब कैमरा सेटअप की। क्वाड कैमरा सेटअप इसमें होने वाला है, जिसमें प्राइमरी होगा 48 मेगापिक्सल का। नेक्स्ट है यहाँ पे अल्ट्रा वाइड सेंसर जो कि होगा 12 मेगापिक्सल का, और नेक्स्ट है यहाँ पे 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो लेंस और एक है 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। बात है अगर फ्रंट की, तो 16 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा आपको देखने को मिल सकता है उसी पंच होल कट आउट में। नेक्स्ट बात है अगर यहाँ पे battery की, तो 5000 mAh की battery आपको देखने को मिलेगी with 15 watt fast charging speed. अब स्पेसिफिकेशन सुन के डेफिनेटली आपको लग रहा होगा कि यार Samsung Galaxy A31 जो कि अभी लेटेस्ट लॉन्च किया, बहुत सारे स्पेसिफिकेशंस तो मिलते जुलते ही हैं। तो हाँ, बहुत सारे स्पेसिफिकेशंस आपको ऑलमोस्ट यहाँ पे सेम ही देखने को मिल रहे हैं। कुछ अगर चेंजेस की बात है तो मेन चेंज तो है यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर, क्योंकि इसमें आपको मिल रही है पंच होल स्क्रीन और Samsung Galaxy A31 आया इन्फिनिटी यू डिस्प्ले के साथ। साथ ही साथ वो फोन आया यहाँ पे सुपर AMOLED डिस्प्ले पैनल के साथ, और यहाँ आपको Samsung Galaxy A21s में एक एच डी प्लस का LCD पैनल देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात है तो कुछ थोड़ा सा चेंजेस आपको कैमरा में भी देखने को मिलेगा। यहाँ पे 2 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का कॉम्बिनेशन है और Samsung Galaxy A31 में 5 और 5 मेगापिक्सल का कॉम्बिनेशन था। तो इन्हीं स्पेसिफिकेशन के साथ अब बात आती है प्राइस पॉइंट की, क्योंकि डेफिनेट बात है सेम स्पेसिफिकेशंस हैं लेकिन थोड़े से कम। तो Samsung Galaxy A31 से कम प्राइस पॉइंट आपको देखने को मिलेगा Samsung Galaxy A21s का। वैसे तो रेंडर्स यहाँ पे आ रहे हैं कि फोन आपको देखने को मिल सकता है पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के प्राइस पॉइंट के बीच में, लेकिन स्पेसिफिकेशन देखते हुए तो मुझे लग रहा है पंद्रह हज़ार का प्राइस पॉइंट इनफ है यार, क्योंकि जिस हिसाब के स्पेसिफिकेशन है पंद्रह हज़ार के प्राइस पॉइंट पे ही लॉन्च होना चाहिए। और हाँ, ये फ़ोन आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही सेगमेंट में देखने को मिलेगा। तो आप मुझे बताइए कि Samsung Galaxy A31 के लॉन्च के बाद क्या आप Samsung Galaxy A21s के लॉन्च के लिए भी यहाँ पे एक्साइटेड हैं या फिर नहीं हैं? जो भी आपकी राय है प्लीज़ शेयर करें मेरे साथ नीचे कमेंट बॉक्स में। वीडियो पसंद आया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। यहाँ पे हमारे लेटेस्ट जो वीडियोस दिख रहे होंगे, अभी तक नहीं चेक किया तो जल्दी से उनको भी चेक करिए। बीच में दिख रहा है सब्सक्राइब बटन, क्लिक करके सब्सक्राइब करिए। पास में जो घंटी का आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। हम मिलेंगे इस तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। Till then, bye bye and thanks for watching.